जय हिंद स्टूडेंट्स, मैं हूं रवि कुमार सक्सेना, आपका अपना छोटा सा प्यारा चैनल नंबर वन classes में आपका स्वागत है। आज हम Communication स्किल में एक और ख़ास टॉपिक के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं जिसका नाम है verbal and non verbal communication. So जिस तरह से लगातार हम Communication स्किल में वीडियो लेक्चर देते आ रहे हैं, सो आज वर्बल एंड नॉन वर्बल के ऊपर हम चर्चा करने जाएंगे। सो, सबसे पहले हम चर्चा करते हैं वर्बल Communication क्या होता है। देखिए, बहुत सारे छात्रों के मन में ऐसा जो है सवाल उठता है या ऐसा जो है डिफिनीशन बनता है कि वर्बल Communication उसको बोलते हैं जो हम बोल कर जो है कम्युनिकेट करते हैं, लेकिन ये डिफिनीशन जो है हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। तो आइए हम जानते हैं कि वर्बल Communication का मतलब क्या होता है, एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, एग्जैक्ट डिफिनीशन क्या होता है। अर्थात जो है हंड्रेड परसेंट जो सही डिफिनीशन माना जाएगा वर्बल Communication का वो क्या होता है, उसको हम देखने जा रहे हैं। सो सब, सबसे पहले हम वर्बल Communication देखेंगे, उसके बाद जो है हम नॉन verbal Communication के ऊपर चर्चा करेंगे। So verbal communication, verbal communication is any communication that uses words to share the information with others. ध्यान दीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों, वर्बल Communication उसको बोलते हैं जिसमें हम शब्द का प्रयोग करते हैं। फिर से मेरी बातों को ध्यान से सुनने की कोशिश कीजिएगा। वर्बल Communication उसको बोलते हैं जिसमें हम शब्द का अर्थात वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। इसीलिए हमने लिखा है verbal communication is any communication that uses words to share the information with others. यहां पर देखिएगा, verbal communication is any communication, चाहे कोई भी Communication हो जिसमें अगर हम वर्ड का अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो उसको हम वर्बल Communication बोलेंगे, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो लिख कर हम करें, चाहे हम बोल कर करें, चाहे हम सुन कर जो है करें, वो जो है वर्बल Communication के अंदर में आएगा। अर्थात जिसमें शब्द का इस्तेमाल होता है, जिसमें वर्ड का इस्तेमाल होता है, जिसमें सेंटेंस का इस्तेमाल होता है, उसको हम बोलते हैं verbal communication. So verbal communication consist of speaking, listening, writing and reading. मान लीजिए अगर हम स्पीक कर रहे हैं, अर्थात हम बोल रहे हैं, सुन रहे हैं, लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, सारा चीज जो है वर्बल Communication के अंदर में आएगा। ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों। अगर कोई आपसे पूछता है कि कोई बंदा या बंदी किताब पढ़ रहा है, वो कौन सा Communication होगा, तो वो जो है वर्बल Communication होगा।
अगर कोई बंदा या बंदी गाना सुन रहा है तो कौन सा Communication होगा? तो verbal Communication होगा। अगर कोई भी जो है लेटर लिख रहा है तो कौन सा Communication होगा? तो verbal Communication होगा। अगर हम आपसे अभी आपको पढ़ा रहे हैं तो कौन सा Communication हो गया? Verbal Communication हो गया। साथ ही साथ हम आपको लिख के भी समझा रहे हैं तो ये भी जो है verbal Communication होता है। अर्थात verbal Communication का मतलब verbal Communication is any Communication that uses words to share the information with other. अब आपको verbal Communication का एग्जैक्ट जो है डिफिनीशन पता चल गया है। अब हम आते हैं कि टाइप्स ऑफ verbal Communication क्या होता है, अर्थात verbal Communication को कितने भागों में बांटा गया है। सो verbal Communication को दो भागों में बांटा गया है, पहला है ओरल Communication और दूसरा है रिटन Communication. ओरल का मतलब होता है मुंह जवानी। जैसे कि मान लीजिए कोई भी बातों को अगर हम मुंह जवानी आपसे बात करते हैं तो उसको हम बोलते हैं ओरल Communication. जैसे कि ओरल Communication का डिफिनीशन देखिएगा मेरे प्रिय छात्रों, oral Communication is the exchange of information and idea through spoken words. ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, थ्रू स्पोकन वर्ड्स, यहां पर वर्ड्स लगा देते हैं, यानी कि अगर हम किसी भी इंफॉर्मेशन को, आइडिया को, थॉट को, नॉलेज को, नोटिस को, किसी भी बातों को अगर हम आपके पास अगर हम मुजवानी बोल के अगर हम बताते हैं तो उसको हम बोलते हैं ओरल Communication. ओरल का मतलब ही होता है मुंह जवानी। मान लीजिए अगर हम आपसे बोले कि कल जो है छुट्टी रहेगा, तो हमने जो है डायरेक्ट जो है आपको बोल के बोला कि कल छुट्टी रहेगा, तो ये कौन सा Communication हो गया? ओरल Communication हो गया। अर्थात verbal Communication का दो टाइप हो गया, पहला हो गया ओरल Communication, दूसरा हो गया रिटन Communication. तो ओरल Communication आपको समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं कि रिटन Communication क्या होता है। रिटन Communication का मतलब लिखित Communication, यानी कि जो चीज हम लिख के किसी को हम समझाना चाहते हैं, किसी को हम कुछ बताना चाहते हैं, किसी को हम आइडिया को देना चाहते हैं, किसी को हम डांटना चाहते हैं, किसी से हम परमिशन लेना चाहते हैं, किसी को हम जो है कुछ बातों को बताना चाहते हैं, तो उसको हम बोलेंगे रिटन Communication. सो डिफिनीशन क्या है रिटन Communication? A written Communication means the sending of message, order, instruction in writing through letter, circular, reports, email etcetera. यानी कि रिटन Communication का मतलब जो चीज को हम किसी आइडिया को, किसी मैसेज को, किसी ऑर्डर को, किसी इंस्ट्रक्शन को हम लिख कर किसी को अगर हम बताते हैं तो उसको हम बोलेंगे रिटन Communication. जैसे कि मान लीजिए आप जो है टीचर से जो है छुट्टी मांगते हैं, हो सकता है कि आप जो है लेटर के द्वारा उनको से छुट्टी मांगते होंगे, हो सकता है आप मेल करते होंगे, हो सकता है आप जो है किसी प्रकार का जो है ओरली भी बोल सकते हैं। अगर आप मुंह से छुट्टी मांगते हैं तो वो हो गया ओरल Communication. अगर आप लिख के छुट्टी मांगते हैं तो वो हो गया रिटन Communication. सो अभी जो है आपको भली भांति से समझ में आ गया कि verbal Communication क्या होता है। सो अब हम देखने जा रहे हैं Nonverbal Communication. सो आइए हम देखते हैं कि Nonverbal Communication क्या होता है। चलिए नेक्स्ट है Nonverbal Communication. So Nonverbal Communication क्या होता है? यहाँ पर हमने डिफिनीशन लिखा है, Nonverbal Communication the transmission of message और signal through a non-verbal platform such as eye contact, facial expression, gestures, postures and body languages. देखिए Nonverbal Communication उसको बोलते हैं जिसमें हम किसी भी शब्द का इस्तेमाल नहीं करते हैं। ध्यान से सुनिएगा मेरे प्रिय छात्रों, वैसा Communication जिसमें हम किसी भी शब्द का इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन हम अपने इंफॉर्मेशन को, हम अपने आइडिया को, हम अपने थॉट को, हम अपने नॉलेज को, हम अपने किसी भी प्रकार के भावनाओं को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक अगर हम ट्रांसफ़र कर देते हैं तो उसको हम बोलते हैं Nonverbal Communication. English में कहावत है action speak louder than voice, यानी कि जो एक्शन है वो आवाज़ से ज़्यादा दूर जो है जाता है। जैसे कि देखिए, मान लीजिए जो है हम इस तरह से कर रहे हैं, तो इस तरह से कर रहे हैं मतलब हम हाई कर रहे हैं, तो हाई जो है मेरा हो सकता है कि 10 लाख आदमी भी सुन देख सकता है और समझ सकता है, लेकिन वही अगर हम बोल के अगर हाई बोलेंगे तो हो सकता है 100 आदमी सुनेगा, 200 आदमी सुनेगा। इसीलिए इंग्लिश का कहावत जो है बहुत ही सटीक है कि action speak louder than voice, यानी कि जो इशारा जो होता है वो जो है आवाज़ से ज़्यादा दूर जो है काम करता है। तो Nonverbal Communication का मतलब वैसा Communication जिसमें हम किसी भी तरह का वर्ड का इस्तेमाल किए बिना, अर्थात इशारे इशारों में जो है कुछ अगर चीज़ों को अगर हम इंफॉर्मेशन को, आइडिया को, थॉट को अगर हम ट्रांसफ़र करते हैं तो उसको हम बोलते हैं Nonverbal Communication. इसीलिए हमने लिखा है, डिफिनीशन को ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। Nonverbal Communication is the transmission of message और signals through the non verbal platform, non verbal platform such as eye contact, यानी कि आंख के इशारा के द्वारा। उसके बाद है फेशियल एक्सप्रेशन, यानी कि चेहरा का एक्सप्रेशन के द्वारा, ठीक है। उसके बाद है gestures, postures and body language. So gesture का मतलब होता है इशारा, पोस्चर का मतलब होता है आसन, बॉडी लैंग्वेज का मतलब तो आप लोग समझते ही होंगे, यानी कि शरीर को इधर उधर घुमा, घुमाते हैं तो उसी को हम क्या बोलते हैं, बॉडी लैंग्वेज, ठीक है। बॉडी लैंग्वेज में भी बहुत सारा है, उसको हम डिटेल से चर्चा करेंगे।
सो एक और डिफिनीशन देखिए, सेकंड डिफिनीशन जो है आप इसको भी लिख सकते हैं एग्जाम में। सेकंड डिफिनीशन क्या है? Non verbal communication is the communication that does not involve words. ये भी आप डिफिनेशन को लिख सकते हैं, यानी कि Nonverbal Communication उसको बोलते हैं जिसमें किसी भी तरह का शब्द जो है इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है, यानी कि जिसमें शब्द का इस्तेमाल ना हो और हम किसी को कम्युनिकेट करते हैं तो उसको हम बोलते हैं Nonverbal Communication। जैसे कि मान लीजिए आगे हमने ऐसे ऐसे बोला तो आप समझ गए कि यहाँ पर जो है हम आपको मुक्का दिखा रहे हैं। आपने जो है कालिदास का कहानी सुना होगा, कालिदास जो है किस तरह से जो है उसको जो है रानी के साथ शादी कर दिया जाता है। पंडित लोग जो है कालिदास उस जो है वहाँ का जो रानी थी वहाँ पर जाते हैं और बहुत पंडित को जो है वो रिजेक्ट कर देते हैं, इसलिए पंडित लोग जो है क्या होते हैं वो बुरा मान जाते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि कालिदास को जो है उन लोग चुनते हैं, जो कि कालिदास जो है एक मतलब कि जब उन लोग, अ, मूर्ख आदमी का जो है खोज करने निकला था तो एक आदमी को देखा जो कि पेड़ को टहनी को काट रहा था, उसी टहनी पर बैठा था। तो कहा कि दुनिया में इससे बड़ा मूर्ख कोई नहीं हो सकता, चलो इसी को हम शादी करवा देते हैं रानी से। तो उन लोग क्या करता है, पंडित लोग बोलता है कि ये जो है ये वर्बल कम्युनिकेशन नहीं कर सकता, ये जो है Nonverbal Communication कर सकता है, मतलब कि ये जो है बोलता नहीं है, केवल जो है नॉन वर्बल अर्थात इशारा के द्वारा बात करता है। तो बोला ठीक है, तो डिबेट में जो है बैठता है तो क्या करता है कि सबसे पहले जो है रानी जो है एक उंगली दिखाता है तो कालिदास जो है दो, दो उंगली को दिखाता है। मतलब कालिदास सोचता है कि ये जो है एक आंख फोड़ने की बात कर रहा है तो ये जो है दोनों आंख को फोड़, फोड़ने की बात करता है। तो इस तरह से जो है पंडित लोग उसका अर्थ को समझाते हैं। फिर जो है वो जो है रानी जो है पांच अंगुली को दिखाती है तो ये जो है मुक्का को दिखाता है। कालिदास सोचता है कि हमको थप्पड़ मारेगा तो ये बोलती सोचता है कि हम उसको मुक्का मारेंगे, लेकिन पंडित लोग जो है उसका अर्थ जो है और समझाने की कोशिश करते हैं और उसमें जो है रानी जो है हार जाता है। हम कहानी पर उतना फोकस नहीं करेंगे। तो यहाँ पर जो है Nonverbal Communication के द्वारा जो है कालिदास जो है वहाँ पर जीत जाते हैं और वहाँ के जो है जो पंडित लोग जो है वो मूर्ख अर्थात जो है कालिदास से जो है शादी करवा देते हैं उसको, और बाद में कालिदास जो है विद्वान बन जाते हैं। तो ये जो है कहानी हो गया, यानी कि Nonverbal Communication उसको बोलते हैं जहां पर हम किसी तरह का वर्ड का इस्तेमाल नहीं करते हैं। जैसे कि मान लीजिए क्या क्या जो है वर्ड का इस्तेमाल नहीं करके भी हम किस तरह से जो है हम अपने भावनाओं को व्यक्त करते हैं। अगर किसी का मन उदास है तो हम नहीं बोलते हैं काहे ला मनहूस जैसा चेहरा बना के रखा, यानी कि उससे हमको पता चल जाता है कि अभी जो है वो दुख में है। कोई अगर हंसता है तो हमको समझ में आ जाता है कि वो खुश है। कोई अगर दांत दिखाता है तो समझ में आ जाता है कि वो जो है हमको कुछ कहना चाहता है। कोई आंख दिखाता है तो स-, उसको नहीं बोलते आंख काहे ला दिखा रहा है, आँख ये फोड़ देंगे, यानी कि आंख दिखाने से वो कुछ ना कुछ बात को कम्युनिकेट करता है। कोई जो है मान लीजिए क्लास में बच्चा लोग उंघाई ले रहा है तो ज़रूर वो जो है कुछ बातों को बोल नहीं रहा है, लेकिन टीचर समझ गया इसको पढ़ने का मन नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से जो है बिना बोले भी कभी-कभी हम एक दूसरे को कम्युनिकेट कर देते हैं, उसको हम बोलते हैं Nonverbal Communication। यानी कि the communication in which we are not using any words, यानी कि non verbal communication is the communication that does not involve words is called non verbal communication. जिसमें वर्ड का इस्तेमाल नहीं होता उसको बोलते हैं Nonverbal Communication। उसके बाद आता है types of non verbal communication. उसमें जो है बहुत सारा टाइप है, लेकिन हमने कुछ टाइप को लिखा, जैसे कि मान लीजिए आपका फेशियल एक्सप्रेशन हो गया, बॉडी मूवमेंट हो गया, आई कांटेक्ट हो गया, टच हो गया, स्पेस हो गया, उसके बाद जो है काइनेसिक्स हो गया। काइनेसिक्स में जो है आपका हो गया गेस्चर, पोस्चर, फेशियल एक्सप्रेशन। इसको जो है हम आपको समझा देते हैं, डिफिनीशन जो है आपको मिल जाएगा, ठीक है। फेशियल एक्सप्रेशन, फेशियल एक्सप्रेशन कहने का मतलब चेहरा के एक्सप्रेशन से हम लोगों की जो है भावना को हम पता लगा सकते हैं। अगर कोई स्टूडेंट जो है अगर उदास बैठा है तो समझ में आ जाएगा कि ये जो है क्यों उदास है, बहुत बार हम पता लगा लेते हैं, ठीक है। यानी कि अगर हम खुश होते हैं तो हमारा चेहरा कुछ और होता है, जब हम उदास होते हैं तो हमारा चेहरा कुछ और रहता है। यानी कि फेशियल एक्सप्रेशन भी जो है कई माने में जो है कम्युनिकेट करता है। मान लीजिए अगर हम जो है सूट उठ के अगर हम आपको क्लास लेने आ जाएंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि सर जो है आज सूट उठ के आए हैं, क्लास ले रहे हैं, इनको उतना जो है मज़ा नहीं है क्लास लेने में, ठीक है। यानी कि ज़बरदस्ती सर पढ़ाने आए हैं। वही अगर हम पाउडर उडर लगा के, क्रीम उम लगा के, अगर कोट वोट पहन के बढ़िया से टाई बेल्ट लगा के आएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि सर जो है बहुत अच्छा से पढ़ाने आए हैं, तैयारी वारी करके आए हैं। यानी कि अगर हम पाउडर उडर लगा लें, क्रीम पोत उत लें, लिपस्टिक विपस्टिक लगा लेता है लड़की लोग, तो पता चल जाता है कि ये जो है कॉलेज जा रहे हैं। यानी कि फेशियल एक्सप्रेशन से जो है बहुत सारा चीज़ जो है प्रकट करता है, ठीक है। कोई मुंह फुलैले रहता है तो समझ जाते हैं कि वो जो है गुस्साइल है केकरो से, लड़की लोग बड़ी मुंह फुलाती है। तो फेशियल एक्सप्रेशन जो है बहुत सारी चीज़ को बयान करती है। दूसरा है आपका बॉडी मूवमेंट। बॉडी मूवमेंट कहने का मतलब कि हम जो है शरीर को हिलाकर भी जो है बहुत बार जो है हम बहुत चीज़ों को एक दूसरे को समझा देते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कोई जो है क्लास में इस तरह से कर रहा है, मतलब कि उसको जो है उंघाई आ रहा है, पढ़ने का मन नहीं है, नींद आ रहा है, तो बॉडी मूवमेंट है। बॉडी मूवमेंट के द्वारा जो है हम बहुत सारी चीज़ों को जो है हम करते हैं, ठीक है। उसके बाद है आपका तीसरा नंबर में आई कांटेक्ट। देखिए आंख जो है बहुत प्ले करता है, बढ़िया इंपॉर्टेंट रोल है। जो अगर हम किसी के सामने आंख में आंख डालकर अगर हम बात नहीं कर रहे हैं, यानी कि ये दर्शाता है कि हम जो है कुछ ना कुछ गलती किए हैं। सो आई कांटेक्ट बहुत मायने रखता है। अगर आप किसी भी इंटरव्यू में जाते हैं और आपका आंख किधर जा रहा है, ये जो है इंटरव्यूअर बहुत ध्यान से देखता है।
बहुत सारे बच्चे लोग जो है आँख नीचे करके जो है इंटरव्यू देते हैं, बहुत सारे बच्चे जो हैं आँख इधर उधर देखते हैं। तो आई कांटेक्ट अर्थात आँख में आँख डालना, ये जो है आपका आँख जो है किस तरह से घूम रहा है, इन सारी चीज़ों को भी जो है बहुत चीज़ बयान करता है। यानी कि आई कांटेक्ट के द्वारा हम बहुत सारी चीज़ों को, इन्फॉर्मेशन को, आइडियाज़ को हम जो है पास करते हैं। उसके बाद जो है आपका है टच। टच का मतलब होता है छूना। देखिए, अगर कोई व्यक्ति अभी आपसे अगर हाथ मिलाना चाहे, टच में बहुत सारा चीज़ है। टच में जो है हैंड शेकिंग होता है, उसके बाद जो है हग होता है, ठीक है, गले लगना हो गया, हाथ मिलाना हो गया, बहुत सारा चीज़ आता है टच में, ठीक है। हम जो है आपको डिटेल में जो है नहीं बता पा रहे हैं क्योंकि वीडियो लंबा चल जाएगा, इसलिए माफ़ी चाहते हैं। सो टच का मतलब कोई हाथ मिलाना, गले लगना, ठीक है। तो देखिए, अगर अभी जो है कोरोना का समय चल रहा है, अगर हम किसी से हाथ मिलाते हैं और वो अगर हमसे नहीं मिलाता है, इस तरह से करता है, यानी कि आप समझ जाएगा कि वो कोरोना से डर रहा है। गले मिलने का भी अलग-अलग तरीका है, हाथ मिलाना मिलाने का भी अलग-अलग तरीका है, ठीक है। हाथ आप किस तरह से मिलाते हैं ये जो है बहुत कुछ बयान करती है। बहुत सारे लोग जो है हाथ मिलाते हैं केवल ऐसे छूते हैं, उसका अलग मीनिंग हो गया। बहुत सारे लोग जो है एकदम पूरा धर जो है पकड़ कर पक, बढ़िया से करते हैं, उसका अलग मीनिंग हो गया। आपका उंगली कहाँ पर रखा हुआ ये अलग जो है बयान करती है। आप जो है जब इस पे जो है आप अच्छा से स्टडी करेंगे, अगर हमें मौका मिला तो हम इन सारी चीज़ों के ऊपर जो है हम आपको वीडियो बना के देंगे कि किस तरह से हाथ मिलाना है, किस तरह से गले मिलना है। मान लीजिए हमारा देश का प्रधानमंत्री मोदी और इजराइल का जो है पीएम आया है, तो किस तरह से अगर हाथ मिलाते हैं, किस तरह से जो है गले लगते हैं, इन सारी चीज़ों पर भी जो है बहुत जो है मायने रखता है। आप किसी फीमेल के साथ गले लगते हैं तो किस तरह से गले लगते हैं, आप किसी जो है मेल के साथ गले लगते हैं तो किस तरह से लगते हैं, मतलब ये मतलब टच जो है बहुत सारी चीज़ों को बयान करती है। टच यानी कि छूने के द्वारा जो है हम बहुत सारी चीज़ों को कम्युनिकेट करते हैं। दूसरा है, छठा है आपका, सॉरी पांचवा है आपका स्पेस अर्थात दूरी। दूरी अर्थात अगर मान लीजिए दो बंदा या बंदी बात कर रहा है, उन लोग के बीच में कैसा दूरी है, दूरी भी जो है बहुत सारी चीज़ों का बयान करती है। अगर हम पूरा जो है दूर हैं, उससे और दूर जा रहे हैं, यानी कि हम उससे इंटरेस्टेड नहीं हैं, हम उसके नज़दीक में आए हैं, यानी कि हम उससे इंटरेस्टेड हैं। अगर आप जो है कोई बड़ा आदमी जो है आपसे बात कर रहा है, आप अगर झुक के उसकी बातों को सुन रहे हैं, यानी कि आप उसकी बातों को स्वीकार कर रहे हैं। आप जो है पूरा दम सीना तान के दम इधर उधर भाग रहे हैं, यानी कि आप उसकी बातों को अस्वीकार कर रहे हैं, आप डिसिप्लिन नहीं मेंटेन कर रहे हैं। तो ये जो है Nonverbal Communication का टाइप में आता है। उसके बाद है काइनेसिक्स, इसमें आता है आपका गेस्चर्स, यानी कि इशारा। इशारा इशारा इशारों में भी जो हम बहुत सारी चीज़ों को सिखा देते हैं और बहुत सारी चीज़ों को हम कह देते हैं।
सो इशारा अर्थात गेस्चर्स, गेस्चर्स के द्वारा कभी-कभी हम अपनी भावनाओं को, हम अपनी बातों को, हम अपनी इंफॉर्मेशन को एक दूसरे के पास हम पहुंचाने की कोशिश करते हैं। सो ये भी जो है Nonverbal Communication के अंतर्गत में आएगा। उसके बाद है पोस्चर्स अर्थात आसन। आसन, आसन कहने का मतलब आप किस तरह से अपने जो है पोस्चर्स को कभी-कभी इस तरह से करते हैं, इस तरह से करते हैं, मतलब सब पोस्चर्स का अलग-अलग मीनिंग हो गया। आप जो है म-, कोई किसी बच्चा का कमर दर्द देता है, इस तरह से करता है, मतलब समझ जाते हैं कोई दुख में है। यानी आपके आसन से, आपके पोस्चर से जो है अगला व्यक्ति पता लगा लेता है कि आप क्या कहना चाहते हैं। उसके बाद हो गया आपका फेशियल एक्सप्रेशन, जो कि हमने शुरुआत में ही जो है बात किया। अर्थात काइनेसिक्स के अंदर में जो है तीन चीज़ें आती है। एक वर्ड है काइनेसिक्स, इसके अंदर में गेस्चर, पोस्चर, फेशियल एक्सप्रेशन आता है, ठीक है। सो ये जो है Nonverbal Communication का टाइप्स है, और भी हो सकता है, आप बुक में देखिएगा, आप जो है सर्च कीजिएगा तो बहुत सारा है। मतलब कि ये सारा चीज़ यानी कि वैसा कम्युनिकेशन जिसमें हम वर्ड का इस्तेमाल नहीं करेंगे उसको हम Nonverbal Communication बोलते हैं। सो आज के वीडियो लेक्चर में हमने आपको बताने की कोशिश किया कि वर्बल कम्युनिकेशन क्या होता है, Nonverbal Communication क्या होता है, वर्बल कम्युनिकेशन का टाइप क्या है, Nonverbal Communication का टाइप क्या होता है। अगले वीडियो लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए हम विदा लेते हैं। Thank you so much students.